hello guys, आपके अपने YouTube channel medico adda पर आपका स्वागत है। एंड गाइस, आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं राजस्थान काउंसलिंग से Releted जितने भी स्टूडेंट के डाउट्स हैं वो सारे डाउट जो है इस video में हम क्लियर करेंगे। तो गाइस, जो स्टूडेंट है उनको Rajasthan Ayush counseling से Releted काफ़ी सारे डाउट है एंड वो मुझे कमेंट करके एंड Whatsapp group पर भी जो है मैसेज करके मुझसे पूछ रहे थे कि सर हम जो है सेकेंड राउंड में हमको सीट अलॉट हो गई है तो क्या हम Mop-up round में अगर सीट छोड़ देते हैं तो क्या हम Mop-up round में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं या फिर नहीं, एंड Mop-up round की जो eligibility criteria है वो क्या रहेगा, तो इन सब के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करेंगे। इस video में जो है आपके सारे डाउट्स जो है वो सारे क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि जितने भी कमेंट्स हैं जितने भी मैसेज मेरे पास आए उन सब का जवाब जो है इस video में मैं आपको देने वाला हूँ। तो गाइस, video इंपॉर्टेंट है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video के अंत तक जरूर देखें। ओके गाइस, तो video स्टार्ट करते हैं बिना देर के, video के अंत तक बने रहे।
तो दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जो आपका अलॉटमेंट लेटर है उसके बारे में। तो आपका अलॉटमेंट लेटर जो सेकंड राउंड का है वो आ चुका है और अभी तक आपने नहीं देखा तो Rajasthan Ayush counseling की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जो है आप देख सकते हो। अब बात करते हैं आपकी वेन्यू की, कि आपको कहाँ जाके जो है रिपोर्टिंग करवानी है, क्या-क्या लेके जाना है और जो डीडी है वो किसके नाम से बनानी है और कहाँ आपको जो है जमा करनी है। आ, तो सबसे पहले आपका जो वेन्यू रहेगा वो रहेगा आपका जोधपुर यूनिवर्सिटी, वहाँ जाके जो है आपको रिपोर्टिंग करवानी है। एंड जो आपकी डीडी रहेगी वो जितनी भी आपकी कॉलेज की फ़ीस है, जैसे कि प्राइवेट कॉलेज है उनकी 2 लाख फ़ीस है तो 2 लाख के जो है वो आपको डीडी बनवानी है। और जिस भी कॉलेज में आपको एडमिशन मिला है उसमें आपको उसके नाम से जो है आपको डीडी बनवानी है। एंड जो पूरा एड्रेस है वेन्यू का वो आपके अलॉटमेंट लेटर है उसमें दे रखा है, वहाँ पे आप जो है फ्लोर सब कुछ जो है सारा एड्रेस जो है आपको अपना अलॉटमेंट लेटर पे आपको मिल जाएगा। और डीडी आपको 2 लाख की बनवानी, इसमें आपके जो 25,000 है ना काउंसलिंग फ़ीस के वो इंक्लूड नहीं होंगे। वो आपको जो है जब आप जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा तो उस टाइम से उस टाइम पे आपको जो है बैंक डिटेल आपसे मांगी है, तो उस बैंक में जो है ये फ़ीस आपकी रिफंड हो जाएगी। तो जितनी भी आपकी कॉलेज की फ़ीस है जैसे 1 लाख 2 लाख, तो उतनी आपको जो है डीडी बना के ले जानी है। एंड आपको जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं और उसकी 2 फोटो कॉपीज होनी चाहिए और सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, खुद के साइन होने चाहिए। और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं उसका video मैंने डाल रखा है, इस video के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके जो है आप उस video को देख सकते हो। जैसे आपने यहाँ पर जोधपुर यूनिवर्सिटी का पूरा आपने डीडी जमा करा दी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, उसके बाद आता है कि आपको कॉलेज में कब जाना है। तो जोधपुर यूनिवर्सिटी से जो भी काम हो गया उसके बाद आपको कॉलेज में जो है 7 डेज़ के अंदर अंदर आपको जो, जो भी कॉलेज अलॉट हुई है, जहाँ भी आपको कॉलेज अलॉट हुई है तो वहाँ पर आपको 7 डेज़ के अंदर अंदर जाके जो है उस कॉलेज में जाके आपको रिपोर्ट करना है।
तो ये तो बात होगी आपका अलॉटमेंट लेटर आपको कहाँ जाना है, क्या क्या लेके जाना है इनके बारे में। अब बात करती है कि जिनको सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हो गई है तो उनके ज्वाइनिंग करने और सीट छोड़ने का क्या लाभ है एंड क्या हानि है, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले यदि आपने जो है सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हो गई और आपने जो है कॉलेज में जाकर रिपोर्टिंग करवा दी तो उसका फ़ायदा है ये है कि आप जो है अपनी जो सीट है उसको अपग्रेड करा सकते हो चॉइस फिलिंग के माध्यम से, लेकिन उसके लिए आपको जो है यूनिवर्सिटी में जाकर रिपोर्टिंग करानी पड़ेगी। और यहाँ पर बिना रजिस्ट्रेशन एंड बिना काउंसलिंग फ़ीस के जो है आप Mop-up round में पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपग्रेड के थ्रू अपनी कॉलेज जो है उसको आप चेंज कर सकते हो। यदि अगर वो बाई चांस किसी कॉलेज में सीट खाली है तो वो सीट में आपको जो है अगर आपकी अच्छे मार्क्स है तो आपको वो सीट जो है वो अलॉट हो जाएगी। बाई चांस अलॉट नहीं होती है तो जो आपकी पहली कॉलेज थी वो रहेगी। अब आपने अगर सेकंड राउंड में जो है सीट अलॉट हुई, आप चाह रहे हो कि हम सेकंड राउंड में जो है कॉलेज में जाकर रिपोर्टिंग नहीं करवाएंगे और हम तो जो है Mop-up round में जो है पार्टिसिपेट करेंगे, तो Mop-up round में पार्टिसिपेट करने के लिए गाइस आपको काउंसलिंग फ़ीस भी दोबारा देनी पड़ेगी, रजिस्ट्रेशन भी फीस जो है वो दोबारा देनी पड़ेगी, और जो आपने पहले काउंसलिंग फ़ीस दी ना फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में, वो भी जो है आपकी रिफंड नहीं होगी और आपकी जो, जो पहले की सीट है वो भी कैंसिल हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर जो है सेकंड राउंड में सीट छोड़ने का मतलब है कि अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारना। तो इसलिए जो है सेकंड राउंड की सीट अगर आपको बीएमएस में एडमिशन लेना है तो सेकंड राउंड की सीट आप बिल्कुल ना छोड़ें। आप इससे अच्छा है कि आप अपग्रेड करा दो, कॉलेज में रिपोर्टिंग करा दो, उसके बाद चॉइस फिलिंग के माध्यम से आप अपग्रेड करा दो। यदि आपको प्राइवेट कॉलेज मिली है और आपके थोड़े बहुत ही नंबर कम है तो आप जो है उस अपग्रेड में जब चॉइस फिलिंग करोगे तो आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज को ही भर देना। अगर ठीक है गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल जाती है तो ठीक है, अगर नहीं मिलती है तो आपकी जो पहले कॉलेज है वो आपको मिली रहेगी, उसमें आपकी सीट जो है वो कैंसिल नहीं होगी। अब बात करते हैं कि जो प्राइवेट कॉलेज है इनको लेकर जो स्टूडेंट है वो काफ़ी कन्फ्यूजन है। काफ़ी जो है मेरे पास मैसेज करके कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर हम जो है प्राइवेट कॉलेज हमको सेकंड राउंड में अलॉट हुई है, लेकिन अभी तक जो है सीसीएम से मान्यता इनको नहीं मिली। बाई चांस यदि इनको हमने रिपोर्टिंग करवा दी, फीस जमा करा दी और सीसीएम ने इनकी मान्यता रद्द कर दी तो क्या हमारे दो लाख जो है वो फॉरफिट हो जाएंगे? तो गाइस आपके जो दो लाख है ना वो फॉरफिट नहीं होंगे। अगर बाई चांस प्राइवेट कॉलेज की मान्यता रद्द हो जाती है, आपका एडमिशन कैंसिल हो जाता है, तो आपके दो लाख भी रिफंड होंगे एंड पच्चीस हज़ार भी जो है वो रिफंड होंगे। तो आप जो है आपको प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुई है तो अभी आप सेकंड राउंड में जो है रिपोर्टिंग करवाओ और उसको अपग्रेड करा दो और फिर जो है चॉइस फिल कर दो। अगर आप मान लो आपको और कॉलेज और किसी कॉलेज में आपको और कॉलेज लेना चाहते हो तो वो जो है अपग्रेड, अपग्रेड होगी तो वहाँ पर आ जाएगा, नहीं होगी तो जो पहले वाले कॉलेज है वो आपके रहेगी। लेकिन यदि आप सेकंड राउंड में सीट छोड़ देते हो तो आपको फिर Mop-up round में दोबारा से पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, वहाँ पर काउंसलिंग फीस दोबारा से करनी पड़ेगी, रजिस्ट्रेशन दोबारा करना पड़ेगा, सब कुछ जो है आपको फिर से दोबारा करना पड़ेगा और पहले वाली काउंसलिंग फीस भी रिफंड नहीं होगी।
ओके गाइस, तो ये प्राइवेट जो जो रिले, रिलेटेड डाउट्स है वो सारे डाउट जो है यहाँ पर क्लियर हो गए। अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट या कोई भी कन्फ्यूजन रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछें एंड हमारे telegram channel पर आप ऐड हो सकते हो, वहाँ पर आप मुझे पूछ सकते हो एंड Whatsapp group पे भी आप जो है जुड़ सकते हो, वहाँ पर भी आप जो है मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एंड गाइस एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो भी aaccc के स्टे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और हर अपडेट वो जो है पाना चाहते हैं स्टे वैकेंसी राउंड से रिलेटेड, तो वो जो है हमारे telegram channel पर ऐड हो जाए। इस video के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर स्टे वैकेंसी राउंड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट है सारे अपडेट वहाँ पर आपको मिलेंगे। क्योंकि गाइस जो छोटे अपडेट होते हैं उसका video मैं नहीं बना सकता, इसलिए आप जो है telegram channel पर ऐड हो जाओ, क्योंकि वहाँ पर छोटे सब कुछ छोटे बड़े अपडेट जो है वो सारे जो है टाइम टू टाइम आपको प्रोवाइड किया जाता है। एंड गाइस एक इम्पोर्टेंट और बात है कि neet 2021 के नाम से मैंने एक ग्रुप बना रखा है टेलीग्राम का, वहाँ पर आपको जो है neet के जो प्रीवियस ईयर की क्वेश्चंस पेपर एंड जो एल एन के D L P test paper जो है वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। यदि आप अपने neet की प्रिपरेशन को और बूस्ट करना चाहते हो तो उस ग्रुप में जो है आप ऐड हो सकते हो, अपने neet 21 की जो प्रिपरेशन है उसको बूस्ट कर सकते हो। एंड गाइस हमारा जो है एक बैच जो है वो 16 मार्च को जो है वो आ रहा है, बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर जो है आप अगर आप neet की जो प्रिपरेशन है उसको अच्छी करना चाहते हो तो इस बैच में जो है आप ऐड हो सकते हो। अगर इस बैच में आपको कैसे ऐड होना है तो इसका भी जो है मैंने ग्रुप बना रखा है, आप मुझे जो है डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो कि आपको इस बैच में आना है या फिर नहीं आना है। ओके गाइस, तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।